नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि मिट्ठू यानी तोते को क्या-क्या भोजन खिलाना चाहिए। देखिए, अपन शुरुआत करें तो सबसे पहले आप सनफ्लावर के सीड्स या सूरजमुखी के बीज जो मार्केट में इजीली अवेलेबल होते हैं उनको ले आएँ और मिट्ठू को खिलाएं। वो मिट्ठू को बेहद प्रिय होते हैं। साथ ही आप कांगड़ी खिला सकते हैं और ज्वार और बाजरा, ये सभी सूखे अनाज हैं जो मिट्ठू बहुत ही अच्छे से खाते हैं और उनको बहुत मज़ा आता है। यदि अगर अपन बात करें कि मिट्ठू के मेनली पंख झड़ते हैं तो आप मिट्ठू को ऐसी सूखी चीज़ें खिलाएं तो देखना उनके पंख नहीं झड़ेंगे और वे स्वस्थ रहेंगे। साथ ही अगर हम सब्जियों की बात करें तो आप मिट्ठू को हरी और लाल मिर्च खिला सकते हैं, लेकिन वो मिर्ची हमेशा ताज़ी होना चाहिए। आप यदि अगर बासी मिर्ची खिलाएंगे तो वो नहीं खाएंगे। साथ ही आप भुट्टा खिलाएं, पीनट्स खिलाएं जिनको मटर भी अपन बोलते हैं, वो पीस खिलाएं। साथ में आप छोले भी खिला सकते हैं, हरे चने, वो भी मिट्टू को बहुत पसंद है। यदि अगर अपन टमाटर खिलाते हैं तो इससे मिट्ठू में पानी की पूर्ति होती है और उनको उनके बीज बहुत पसंद है। साथ ही आप फलों में अंगूर खिला सकते हैं मिट्ठू को, अनार खिला सकते हैं, सेमफल भी खिला सकते हैं, लेकिन याद रखें सेमफल के बीज आपको मिट्ठू को नहीं खिलाने हैं। ये सब मिट्ठू में पानी की पूर्ति करते हैं, स्पेशली गर्मी के दिनों में। साथ ही आप मिट्ठू को तरबूज और खरबूजे के बीज खिलाएं, उनको बहुत प्रिय होते हैं और उनके लिए अच्छे साबित होते हैं और मिट्ठू बड़े शौक से खाते हैं। साथ में आप मूंगफली खिला सकते हैं मिट्ठू को, पूरी मूंगफली दें, वो अच्छे से छील के खाएंगे, उनको मज़ा आएगा। और आप रात पानी में भिगो दें चने और सोयाबीन को और सुबह उनको दें तो वो भी उनको अच्छे से खा पाएंगे। और जो छोटे मिट्ठू होते हैं वो भी भिगोए हुए चने और सोयाबीन आराम से खा लेते हैं, इससे उनको दिक्कत नहीं आती है। यदि अगर अपन घर की बात करें तो घर में जो रोटी बनती है उस पर आप घी ना लगाएं, सूखी रोटी रहे, उनको दो तीन दिन तक रखी रहने दें तो पापड़ जैसी हो जाएगी, फिर उनको दें। या आप ताज़ी रोटी देना चाहते हैं तो बिना शक्कर वाला दूध लें और उसमें उसको चूर के दें। इन सबसे आपकी मिट्ठू की सेहत अच्छी रहेगी। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।